अध्याय दो गीता का सार संजय ने कहा करुणा से व्याप्त शोक युक्त अश्रुपूरित नेत्रवाले अर्जुन को देखकर मधुसुदन कृष्ण ने ये शब्द कहे श्री भगवान ने कहा हे अर्जुन तुम्हारे मन में यह कलमश आया कैसे यह उस मनुष्य केले तनुप्धी अनुकूल नहीं है जो जीवन के मूल्य को जानता हो इससे उच लोग की नहीं अपितु अपयश्की प्राप्ती होती है हे प्रथा पुत्र इस हीन पुसंता को प्राप्त मत हो यह तुमें शोभा नहीं देथी हे शत्रों के दमन करता हिदय की शुद्र दुर्बलता को त्याक कर युद्ध के लिए खड़े हो अरजुन ने कहा हे शत्रु हंता हे मदुसुदन मैं युद्ध भूमी में किस तरह भीश्म तथा द्रोंड जैसे पूजनिय व्यक्तियों पर उलट कर बान चलाऊंगा ऐसे महापुर्षों को जो मेरे गुरु हैं उन्हें मार कर जीने की अपेक्षा इस संसार में भीख मांग कर खाना अच्छा है भले ही वे संसारिक लाब के इच्छुखों किंतु हैं तो गुरुजन ही यदि उनका वद होता है तो हमारे द्वारा भोग्य पत्त्येक वस्तु उनके रक्त से सनी होगी हम यह भी नहीं जानते कि हमारे लिए क्या श्रेष्ट है उनको जीतना या उनके द्वारा जीते जाना यदि हम धुत्राश्ट्र के पुत्रों का वद्व कर देते हैं तो हमें जीवित रहने की आवशक्ता नहीं है फिर भी वे युद्ध भूमी में हमारे समक्ष खड़े हैं अब मैं अपनी क्रिपन दुर्बल्दा के कारण अपना कर्तव्य भूल गया हूं और सारा धैर्रे खो चुका हूं ऐसी अवस्था में मैं आप से पूछ रहा हूं कि जो मेरे लिए श्रयस करो उससे निश्चित रूप से बताएं अब मैं आपका शिष्य हूं और आपका शर् क्रपया मुझे उपदेश दें मुझे ऐसा कोई साथन नहीं दिखता जो मेरी इंद्रियों को सुखाने वाले इस शोक को दूर कर सके स्वर्पर देवताओं के अधिपत्य की तरह इस धनधान ये संपन्य सारी प्रत्षिपत निश्कंटक राज्य प्राप्त करके भी मैं इ इस प्रकार कहने के बाद शत्रों का दमन करने वाला अर्जुन क्रिष्ण से बोला हे गोविंद मैं युद्ध नहीं करूंगा और चुप हो गया हे भरत्वंशिध तुराष्ट उस समय दोनों से नाओ के मध्य शोक मगन अर्जुन से कृष्ण ने मानों हसते हुए ये शब्द कहे श्री भगवान ने कहा तुम पांडित्ते पूर्ण वचन करते हुए उनके लिए शोक कर रहे हो जो शोक करने योग्य नहीं है जो विद्ध्वान होते हैं वे न तो जीवित के लिए नहीं मृत के लिए शोक करते हैं ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैं न रहा हूँ या तुम न रहे हो अत्वा ये समस्त राजा न रहे हो और न ऐसा है कि भविश्य में हम लोग नहीं रहेंगे जिस प्रकार शरीधारी आत्मा इस शरीर में बाल्यवस्था से करुणावस्था में और फिर व्रद्धावस्था में निरंतर अग्रसर होता रहता है उसी प्रकार मृत्ति होने पर आत्मा दूसरे शरीर में चला जाता है धीर व्यक्ति ऐसे परिवर्तन से मोह को प्राप्त न पुरुष श्रेष्ट अर्जुन जो पुरुष सुख तथा दुख में विचलित नहीं होता और इन दोनों में संभाव रखता है वह निश्चित रूप से मुक्ती के योग्य है तथ्व दर्शियों ने यह निश्कर्ष निकाला है कि असत का तो कोई चिरस्थाईत तो नहीं है किन्तु सत अपरिवर्तनिय रहता है उन्होंने इन दोनों की प्रकृति के अध्यन द्वारा यह निश्कर्ष निकाला है जो सारे शरीर में व्याप्त है उसे ही तुम अविनाशी समझो उस अव्यायात्मा को नश्ट करने में कोई भी समर्थ नहीं है अविनाशी अप्रमे तथा शाश्व जीव के भौतिक शरीर का अंत अवश्यम भावी है अतहे भरजवंशी युद्ध करो जो इस जीवात्मा को मारने वाला समझता है तथा जो इसे मरा हुआ समझता है वे दोनों ही अग्यानी है क्योंकि आत्मा न तो मरता है और ना मारा जाता है आत्मा के लिए किसी भी काल में न तो जन्म है न मृत्यू वह न तो कभी जन्मा है न जन्म लेता है और न जन्म लेगा वह अजन्मा नित्य शाश्वत तथा पुरातन है शरीर के मारे जाने पर वह मारा नहीं जाता ये पार्थ जो व्यक्ति है जानता है कि आत्म अविनाशी, अजन्मा, शाश्वत तथा अव्यय है वे भला किसी को कैसे मार सकता है या मरवा सकता है जिस प्रकार मनुष्य पुराने वस्त्रों का त्याग कर नए वस्त्र धारन करता है उसी प्रकार आत्मा पुराने तथा व्यर्थ के शरीरों को त्याग कर नवीन भोतिक शरीर धारन करता है यह आत्मा न तो कभी किसी शर्ष द्वारा खंड खंड किया जा सकता है ना अगनी द्वारा जलाया जा सकता है, ना जल द्वारा भिगोया या वायु द्वारा सुखाया जा सकता है यह आत्मा खंडित तथा अगुलन शील है, इसे न तो जलाया जा सकता है नहीं सुखाया जा सकता है यह शाश्वत सरव्यापी, अविकारी, इस्थिर तथा सदैव एक सा रहने वाला है यह आत्मा अव्यक्त, अकल्पनिये तथा अपरिवर्तनिये कहा जाता है यह जानकर तुम्हें शरीर के लिए शोक नहीं करना चाहिए किन्तु यदि तुम यह सोचते हो, कि आत्मा अत्वा जीवन का लक्षन, सदा जन्म लेता है, तथा सदा मरता है तो भी है महाबाहु, तुम्हारे शोक करने का कोई कारण नहीं है जिसमें जन्म लिया है, उसकी मृत्यू निश्चित है, और मृत्यू के पश्चार पुनर जन्म भी निश्चित है अथे अपने अपरिहारे करतवे पालन में तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए सारे जीव प्रारम में अव्यक्त रहते हैं, मध्यवस्था में व्यक्त होते हैं और विनष्ट होने पर पुनह अव्यक्त हो जाते हैं अतेशोग करने की क्या आवशक्ता है? कोई आत्मा को आश्चर्य से देखता है, कोई से आश्चर्य की तरह बदाता है, तथा कोई से आश्चर्य की तरह सुनता है, किन्तु कोई कोई इसके विशय में सुनकर भी कुछ नहीं समझ पाते हे भरतवंशी, शरीर में रहने वाले का कभी भी वद नहीं किया जा सकता, अतह तुम्हें किसी भी जीव के लिए शोक करने की आवशक्ता नहीं है, शत्रिय होने के नाते, अपने विशिष्ट धर्म का विचार करते हुए, तुम्हें जानना चाहिए, कि धर्म के लिए शत्रिय सुखी हैं, जिहें ऐसे युद्ध के अवसर अपने आप राप्त होते हैं, जिससे उनके लिए स्वर्ग लूप के द्वार खुल जाते हैं, इन्तु यदि तुम्हें युद्ध करने के स्वधर्म को संपन्द नहीं करते, तो तुम्हें निश्चित रूप से अप यश्च तो मृत्यु से भी बढ़कर है, जिन जिन महान योध्धाव ने तुम्हारे नाम तसा यश्च को सम्मान दिया है, वे सोचेंगे कि तुमने डर के मारे युद्ध भूमी छोड़ दी है, और इस तरह वे तुम्हें तुछ मानेंगे, तुम्हारे शत्रु अनेक प् शब्दों से तुम्हारा वर्णन करेंगे, और तुम्हारी सामर्थ का उपहास करेंगे, तुम्हारे लिए इस से दुखदाई और क्या हो सकता है, एकुंति पुत्र, तुम यदि युद्ध में मारे जाओगे, तो स्वर्ग प्राप्त करोगे, या यदि तुम जीत तो प्रत्वी के सामराज्य का भोग करोगे, अत्य द्रड संकल्प करके खड़े हो और युद्ध करो, तुम सुख या दुख, हानी या लाभ, विजय या पराजय का विचार किये बिना युद्ध के लिए युद्ध करो, ऐसा करने पर तुम्हें कोई पाप नहीं लगेग यहां मैंने वैशलेश्रिक अध्यन द्वारा इस ज्ञान का वर्णन किया है, अब निश्काम भाव से कर्म करना बता रहा हूं, उसे सुनो, हे प्रथा पुत्र, तुम यदि ऐसे ज्ञान से कर्म करोगे, तो तुम कर्मों के बंधन से अपने को मुक्त कर सकते हो, इस प्रय पर चलते हैं, वे प्रयोजन में दड़ रहते हैं, और उनका लक्ष भी एक होता है, हे कुरुनंदन जो दड़ सतिग्य नहीं है, उनकी बुद्धी अनेक शाखाओं में विभक्त रहती है, अल्प ज्यानी मनुष्य वेदों के उन अलंकारिक शब्दों के पति अत्यदिक आसक्त रहते हैं, जो स्वर्ग की प्राप्ति, अच्छे जन, शक्ति, इत्यादी के लिए विविद सकाम कर्म करने की संस्तुती करते हैं, इंद्रिय तृत्ति तथा ऐश्वरे में जीवन की अभिलाशा के कारण वे कहते हैं, इससे बढ़ कर और कुछ नहीं है, जो लोग इंद्रिय भोग तथा भोतिक ऐश्वरे के प्रति अत्यदिक आसक्त होने से ऐसी वस्तों से मुहुक्रस्त हो जाते हैं, उनके मनों में भगवान के प्रति भक्ति का दर्णिष्चे नहीं होता, वेदों में मुख्यतया प्रकृति के तीनों गुणों का वर्णन हुआ है, हे अरजुन इन तीनों गुणों से उपर उठो, समस्त द्वईतों और लाब तथा सुरक्षा की सारी चिंताओं से मुक्त होकर आत्म परायन बनो, एक छोटे से कूप का सारा कार्य एक विशाल जलाशय से तुरंत पूरा हो जाता है, इसी प्रकार वेदों के आंतरिक तात् उनके सारे प्रयोजन सिद्ध हो जाते हैं, तुम्हें अपना कर्म करने का अधिकार है, किन्तु कर्म के फलों के तुम अधिकारी नहीं हो, तुम न तो कभी अपने आपको अपने कर्मों के फलों का कारण मानो, नहीं कर्म ना करने में कभी आसकत हो, हे अरजुन, जैयत्व पराजय की समस्त आसक्ति त्याक कर संभाव से अपना कर्म करो। ऐसी संता योग कहलाती है। हे धनन जय, भक्ति के द्वारा समस्त गरहित कर्मों से दूर रहो और उसी भाव से भगवान की शरण ग्रहन करो। जो यक्ति अपने सकाम कर्म फलों को भोगना चाहते हैं, वे एक कृपण हैं। भक्ति में सनलगन मनुष्य इस जीवन में ही अच्छे तथा बुरे कार्यों से अपने को मुक्त कर लेता है। अतय योग के लिए प्रयत्न करो, क्योंकि सारा कारे कोशल यही है। इस तरह भगवत भक्ति में लगे रहकर बड़े बड़े रिशी मुनी अत्वा भक्त गण अपने आपको इस भोतिक संसार में कर्म के फलों से मुक्त कर लेते हैं। इस प्रकार वे जन्न मृत्यु के चक्र से छूट जाते हैं और भगवान के पास जाकर उस अवस्था को प्र अन्य योग्य सब के प्रती अन्य मनस्क हो जाओगे। जब तुम्हारा मन वेदों की अलंकार में भाशा से विचलित नहों और वह आत्म साक्षातकार की समाधी में इस्थिर हो जाए तब तुम्हें दिव्य चेतना प्राप्त हो जाएगी। अर्जुन ने कहा हे कृष्ण अध्यात में लीन चेतना वाले व्यक्ति के क्या लक्षन हैं वह कैसे बोलता है तथा उसकी भाशा क्या है वह किस तरह बैठता और चलता है श्री भगवान ने कहा हे पार्थ जब मनुष्य मनोधर्म से उत्पन्न होने वाली इंद्रिय त्रि इस्ति की समस्त कामनाओं का परित्याग कर देता है और जब इस तरह से विशुद्ध हुआ उसका मन आत्मा में संतोष प्राप्त करता है तो वह विशुद्ध दिव्य चेतना को प्राप्त इस्थित प्रग्य कहा जाता है जो त्रेतापों के होने पर भी मन में विच्रित अत्वा सुख में प्रसन नहीं होता और जो आसकती भय तता क्रोज से मुक्त है वह इस्थिर मनवाला मुनी कहलाता है। अपने इंद्रियों को इंद्रिय विशयों से खीच लेता है वह पूर्ण चेतना में दर्णता पूर्वक इस्थिर होता है। देधारी जीव इंद्रिय भोग से भले ही निव्रत हो जाए पर उसमें इंद्रिय भोगों की इच्छा बनी रहती है। लेकिन उत्तमरस के अनुगव होने से ऐसे कारियों को बंद करने पर वह भक्ती में इस्थिर हो जाता है। हे अरजुन, इंद्रिय इतनी प्रबलत था वेगवान हैं कि वे उस विवे की पुरुष के मन को भी बलपूर्वक हर लेती हैं जो उन्हें वश में करने का प्रयत्न करता है। जो इंद्रियों को पुर्णतया वश में रखते हुए, इंद्रिय सैयम करता है और अपनी चेतना को मुझ में इस्थिर कर देता है, वह मनुष्य इस्थिर बुद्धी कहलाता है। इंद्रिय विशयों का चिंतन करते हुए, मनुष्य की उनमें आसक्ति उत्पन हो जाती है, और ऐसी आसक्ति से काम उत्पन होता है, और फिर काम से क्रोध प्रकट होता है, क्रोध से पूर्ण मोह उत्पन होता है, और मोह से इस्मरण शक्ति का विभ्रम हो जाता है। जब इस्मरण शक्ती भ्रमित हो जाती है तो बुध्धी नश्ट हो जाती है और बुध्धी नश्ट होने पर मनुष्य भवकूप में पुनह गिर जाता है। किंतुस असराग तथा द्वेश से मुक्त एवं अपनी इंद्रियों को सैयम द्वारा वश्मे करने में समर्थ व्यक्ती भगवान की पूर्ण कृपा प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार से कृष्ण भावनमृत में तुष्ट व्यक्ती के लिए संसार के तीनों ताप और ऐसी तुष्ट चेतना होने पर उसकी बुद्धी शीग्र ही इस्थिर हो जाती है। जो कृष्ण भावनमृत में परमेश्वर से संबंदित नहीं हैं उनकी न तो बुद्धी दिव्य होती है और नहीं मन इस्थिर होता है। जिसके बिना शांती की कोई संभावना नही हैं शांती के बिना सुख हो भी कहते सकता है। जिस प्रकार पानी में तैरती नाव को प्रचंड वायु दूर बहा ले जाती है। उसी प्रकार विचरनशिल इंद्रियों में से कोई एक जिस पर मन निरंतर लगा रहता है मनुष्य की बुद्धी को हर लेती है। अतैहे महा जिस पुरुष की इंद्रियां अपने अपने विशयों से सब प्रकार से विरत होकर उसके वश में हैं उसी की बुद्धी निसंदे इस्थिर है। जो सब जीवों के लिए रात्री है वह आत्म सैयमी के जागने का समय है और जो समस्त जीवों के जागने का समय है वह आत्म निरिक्षक मुनी के लिए रात्री है। जो पुरुष समुद्र में निरंतर प्रवेश करती रहने वाली नदियों के समान इच्छाओं के निरंतर प्रवहा से विचलित नहीं होता और जो सदैवि स्थिर रहता है वही शांती प्राप्त कर सकता है। वह नहीं जो ऐसी मस्ते च्छाओं का परित्याग कर दिया है जो इच्छाओं से रहित रहता है और जिसने सारी मम्ता त्याग दी है तथा अहंकार से रहित है वही वास्तविक शांती को प्राप्त कर सकता है